Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis। आज का डेट है 28 अक्टूबर 2021। आज हम लोग जिनसे इसके ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं वो है rcf। क्या करें आगे, BEML जहाँ पे फिर से सारे टारगेट अचीव हैं, ट्रेंट अगेन टारगेट अचीव हुए हैं। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिए अगर आप इन शेयर्स पे इन्वेस्ट किए हैं या ट्रेड करने की सोच रहे हैं, ताकि आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद मिलेगा। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर Friday, Saturday, Sundays monthly preview बनाता हूं। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है, रेगुलर व्यूअर है, अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज़ के कोई भी दस वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। और साथ में नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर कीजिए ताकि अगर आप इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको हर रेगुलरली नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करते हैं आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए जहां पे पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करें rcf की, rcf कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। rcf का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था छब्बीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस, जब इसकी क्लोजिंग थी eighty two point five zero. Support one दिया था आपको sixty, support two seventy, support three eighty, resistance one ninety, resistance two hundred, resistance three था हंड्रेड टेन। rcf आज के डेट पे अगर आप देख रहे हैं अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को इसकी जो क्लोजिंग हुई है सेवेंटी सिक्स रुपीज़ एट्टी पैसे, सपोर्ट सिक्सटी का ही है, सपोर्ट टू सेवेंटी है, सपोर्ट थ्री एट्टी है, रेजिस्टेंस वन नाइन्टी है, रेजिस्टेंस टू हंड्रेड है और रेजिस्टेंस थ्री है हंड्रेड टेन। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे ये एट्टी एट पॉइंट नाइन जीरो जो कि ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस वन के पास है और इसका इस बार का लोएस्ट अभी तक का सेवेंटी सिक्स फिफ्टी है जो कि आज का ही है। अब बात करेंगे BEML की। BEML कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। BEML का मैंने जब लास्ट टाइम वीडियो बनाया था तब आपको क्लियरली उस पर सजेस्ट किया था कि आप इसे बाई कर सकते हैं। BEML का मैंने लास्ट टाइम जब वीडियो बनाया था छब्बीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को, तब इसकी क्लोजिंग थी thirteen seventy seven point nine five. Support one देखिए ट्वेल्व थर्टी का, support two thirteen hundred, support three thirteen eighty, resistance one fourteen fifty, resistance two fifteen thirty और रेजिस्टेंस थ्री था सिक्सटीन हंड्रेड। BEML आज के डेट पर अगर आप देख रहे हैं अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को इसकी जो क्लोजिंग रही sixteen hundred twelve point two five, support one था तेरह सौ, सपोर्ट टू फोर्टीन हंड्रेड है, सपोर्ट थ्री फिफ्टीन हंड्रेड है, रेजिस्टेंस वन सिक्सटीन हंड्रेड है, रेजिस्टेंस टू सेवनटीन हंड्रेड है, रेजिस्टेंस थ्री एटीन हंड्रेड है। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं ये 1694.70 है, जो कि रेजिस्टेंस थ्री क्रॉस कर चुका है। और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो 1360.20 है। जब मैंने आपको लास्ट टाइम में वीडियो बनाने के टाइम सजेशन किया था 1380 पे सपोर्ट दिया था आपको, आप देख सकते हैं। और रेजिस्टेंस वन फोर्टीन फिफ्टी, फिफ्टीन थर्टी और सिक्सटीन हंड्रेड दिया था। बात करते हैं ट्रेंट का। ट्रेंट कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। ट्रेंट का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 26 सितंबर 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी 987.55। ट्रेंट का जब मैंने पहली बार भी वीडियो बनाया था तभी भी आपको सजेशन दिया था, काफ़ी अच्छा करेक्शन है, अच्छी कंपनी है, टाटा की कंपनी है। और आप देखिए अगर आपने तब बाई किया रहता तो आज आप कितने प्रॉफिट में रहते। सपोर्ट वन दिया था आपको लास्ट टाइम मैंने 850 का, सपोर्ट टू 900 का, सपोर्ट थ्री 950 का, रेजिस्टेंस वन 1000, रेजिस्टेंस टू 1050, रेजिस्टेंस थ्री था 1100। ट्रेंट आज के रेट पर अगर आप देख रहे हैं 28 अक्टूबर 2021 को इसकी जो क्लोजिंग हुई one double zero five point seven zero, support one है 900, सपोर्ट टू है 950, सपोर्ट थ्री है 1000, रेजिस्टेंस वन है 1050, रेजिस्टेंस टू है 1100 और रेजिस्टेंस थ्री है 1150। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं 1209.95 है। इसके लिए मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि इसमें भी मेरे टारगेट अचीव हुए हैं और ये सेकेंड टाइम रेगुलरली अचीव हुआ है। बात करेंगे इसकी जो लोएस्ट की है वो सिर्फ 970 है, जो पिछले बार मैंने आपको 987 पे बताया था, 950 के सपोर्ट तक भी नहीं गया। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। Thank you so much, have a nice day.